दो दिर्याओं के दिर्मियान वाके सरसबज और कुदर्ती मनासर से माला माल जिला जिला मंडी भावतीन आज हम मंडी भावतीन की तारीख पर नज़र डालेंगे पंद्रा सो छे इस्वी में सूफी साब भावतीन पिंडी शा जानिया से इस सलाका में आए तो उन्होंने एक बस्ती की बुनियात रखी जिसका नाम पिंडी भावतीन रखा गया जिसे आप पुरानी बिंडी के नाम से भी जाना जाता है 19-वी सदी में ये अलाका परतानमी हकूमत के जहरे तसलत आया इस अलाके में कुछ जमीन बंजर और गहर अबाद पड़ी थी सन 1902 में अंग्रेज सरकार ने आप पाशी के नजाम का एक बड़ा मनसूबा शुरू किया तो उसी मनसूबे के तहट नेरलवीर चेलम भी खोदी गई और इस अलाके को सहराब किया गया अलाके की चक बंदी की गई 51 चक बनाए गया और जमीन उन लोगों में तक्सीम की गई जिनोंने सल्तनत बरतानिया के लिए काम किया था उस वक्त अलाके को गुंदल पहर का नाम दिया गया चक नमबर 51 मरकजी चक करार पाया जो के आज मंडी बहुदीन के नाम से मिशोर है पलान के मताबक इसकी तामीर की गई और यहां पर गल्ला मंडी काईम की गई बीस्वी सदी के आगाज में मुसल्मान हिंदू और सिक ताजर और जमीन दार यहां आकार आबाद होने लगे सन 1916 में हकूमत बरतानिया ने अपने दफाई और तजारती मफाद में पिंडी भाउदीन रेलवे स्टेशन काईम किया सन 1922 में चक नंबर 51 को मंडी भाउदीन का नाम देने का ऐलान किया गया सन 1923 में कस्पा की मास्टर प्लान के मताबक तुबारा तामीर करते हुए गलियों और सड़कों को सीधा और कुशादा किया गया सन 1924 में पिंडी भाउदीन रेलवे स्टेशन का नाम मंडी भाउदीन रखा गया सन 1937 में टोन कमेटी का दरजा दिया गया सन 1946 में नो दरवाजे और चार दिवारी तामीर की गई सन 1947 में पाकिस्तान मार्जे वजूद में आया थो हिंदू और सिक भारत चले गया जबके भारत से नकल मकानी करके पाकिस्तान आने वाले बहुत से मुसल्मान यहां आपाद हुए सन 1960 में सब डुवीजन का तरजा दिया गया सन 1963 में रिसूल बैराज और रिसूल कातर बाद लिंक नहर का मनसूबा शुरू किया गया मनसूबे से मतलका सरकारी मलाजमीन और गैर मलकी ठेकेदारों के लिए मंडी बहुदीन के नजदीक एक बड़ी कानूनी काइम की गई सन 1968 में ये मनसूबा पायर तक्मील को पहुंचा ये मनसूबा मन्डी बहुदीन की कारुबारी नशुनुमा में अजाफे का एहन सबब बना सन 1993 में वजिर आला पन्याम मिया मुंसूर आमन बट्टू ने मन्डी बहुदीन को जिला का दर्जा देने का एहलान किया 326 कबल मसी में सकंदर आजम और राजा पोरस के दर्मियान मशूर और तारीखी लड़ाई मंडी बहुदीन के मगरब में दर्याय जेलम के जनूबी किनारे खेवा के मकाम पर लड़ी गई उस लड़ाई में राजा पोरस को शकीस्त हुई जिसके नतीजा में सकंदर आजम को दो शेहर मिले एक इस जगा पर था जहां इन दिनों मोंग है और दूसरा मुम्कना तोर पर फालिया है फालिया शेहर का नाम सकंदर आजम के घोड़े बियोस फालस के नाम की बिगड़ी हुई शकल है मंडी भावदीन से थोड़े फासले पर चेलिया वाला का वो तारीखी मुकाम है जहां अंग्रेजों और सिकों के दर्मियान सन 1849 में दूसरी लड़ाई हुई थी चेलिया वाला के निजदीक रख मिनार में उस जंग में काम आने वाले कई अंग्रेज अफसर और सिपाई दफन है मंडी बहुदीन सुबा पंजाब का खूब सूरत और मिशहुर शहर है इसके शमाल मगरब में दृयाई चेलिम इसे जिला चेलिम से अलग करता है जब के चनूब मश्रिक में दृयाई चिनाब इसे गुजराद, गुजरावाला और हाफसः अबास से अलाधा करता है मगरब में जिला सर्गोदा वाकि रख्में रकबा 2673 मरपा किलो मील्टर और सता समंदर से बुलंदी 204 मील्टर है जिला मंडी बहुदीन में तीन तसीले मंडी बहुदीन, फालिया और मलकवाल है जबके यूनियन कॉंसल्स की तादाद 65 है बड़े कस्बे, चेलिया वाला, गोजरा, हेलना, कुठ्याला शेखा, मांगट, मोंग, मिया वारांजा, पाडिया वाला, कादर अबाद, रसूल और वासु वगेरा है सबसे ज़्यादा अबादी जट कबीला की है और ज़्यादा बोली जाने वाली जबाने पंजाबी और उर्दू है दो दर्याओं के तर्मियान वाके होने की वज़ा से यहां की जमीन बहुत जरखेज और काश्ट कारी के लिए मोज़ू है यहां की ज़्यादा अबादी काश्ट कारी करती है आमेर इर्फान जोया, MBT News मंडी पहोदी आमेर आमेर उर्दू है